नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमारे ही एक पेशेंट जो अभी कुछ समय पहले हमारे पास आए थे अपनी वैरीकोसील ग्रेड थर्ड की समस्या के साथ। केवल वैरीकोसील ही नहीं बल्कि वैरीकोसील के कारण उनके जो sperm काउंट है वो 99% डेड हो गए थे। अब इन समस्याओं के साथ आप समझ सकते हैं कि अगर इवन किसी को वैरीकोसील भी होता है तो वो कितना डिप्रेशन में चला जाता है, कितनी प्रॉब्लम्स का सामना कर रहा होता है और सबसे बड़ी बात अपने ही थॉट्स जिनसे वो लड़ रहा होता है। तो अक्सर जब ऐसे पेशेंट्स होते हैं तो वो एक सही ट्रीटमेंट, एक सही इलाज ढूंढ रहे होते हैं और इसके लिए सबसे जरूरी एक बात होती है, वो होती है ट्रस्ट, कि किस पर ट्रस्ट करें, कौन सा ट्रीटमेंट सही है, कौन सा ट्रीटमेंट असरदार है। क्योंकि जनरली हमें क्या होता है कि कोई भी समस्या आई तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं, allopathic ट्रीटमेंट लेते हैं और एलोपैथी में वैरीकोसील के लिए स्पेशली सबसे पहले एक बात बोल दी जाती है, क्या सर्जरी। लेकिन हम सब जानते हैं कि ज़्यादातर लोग ऑपरेशन से, सर्जरी से, ऐसी चीज़ों से बचना चाहते हैं और ये सही भी है कि अगर बिना सर्जरी के, बिना ऑपरेशन के किसी चीज़ का इलाज है तो हमें सबसे पहले अपने आप को एक मौका उसे देना चाहिए। कुछ इसी तरह से आज से लगभग तीन से चार महीने पहले हरचंद सिंह जो उनतीस साल के हैं वो हमारे पास आए थे अपनी समस्या के साथ। उन्होंने हमारी वीडियोस देखी, हम पर भरोसा किया, नीचे दिए गए नंबर पर कॉल किया, हमारे डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली और हमारा ट्रीटमेंट शुरू किया। तीन महीने तक बहुत अच्छे तरीके से डाइट फॉलो उन्होंने की, रेगुलर मेडिसिन प्रॉपर टाइम पर ली और जो एक्सरसाइज उन्हें बताई गई थी वो उन्होंने रेगुलर रखी। And the best part is, तीन महीने बाद जब उन्हें हमारे डॉक्टर्स ने एडवाइस किया कि आप एक बार टेस्ट कराइए ताकि आप खुद जान पाएं कि क्या रिजल्ट्स अभी आपको देखने को मिले हैं। सो गाइज, उनका जो वैरीकोसील ग्रेड थर्ड था, आप रिपोर्ट में देख सकते हैं, तीन महीने पहले जो थर्ड ग्रेड वैरीकोसील था वो तीन महीने में उनका पूरी तरीके से रिकवर हो गया। और इवन जो वालसफा किया जाता है वेन साइज चेक करने के लिए, जब उन्होंने अपना वो टेस्ट कराया तो उनका वेन साइज घटकर 2.5 mm हो गया। और अगर बात करें उनके जो sperm क्वालिटी थी उसमें इंप्रूवमेंट आया है, लेकिन अभी उसका जो ट्रीटमेंट है उनका वो रेगुलर है, चल रहा है। लेकिन जो वैरीकोसील की समस्या थी जिसके लिए डॉक्टर्स ने उन्हें सर्जरी बता दिया था वो उन्हें नहीं करानी पड़ी। लेकिन अक्सर ऐसा देखने को मिलता है कि बहुत सारे पेशेंट्स को ये लगता है कि वैरीकोसील की वजह से हमारे जो sperm है इस पे दिक्कत आएगी या नहीं आएगी, वो ये क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं डॉक्टर से। तो ध्यान रखिए, वैरीकोसील से आपके sperm में दिक्कत आ सकती है। तो बेहतर अगर आपको ऐसी कोई समस्या है तो आप समय रहते उसका इलाज कराएं, सही ट्रीटमेंट ढूंढें। और अगर हम बात करें इसके सबसे असरदार ट्रीटमेंट की तो होम्योपैथी से बेस्ट कुछ और नहीं होता है, ये हम सब जानते हैं। क्योंकि सबसे पहली बात, होम्योपैथिक मेडिसिन का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता। सेकेंड बेस्ट पार्ट, ये कंज्यूम करने में यानी लेने में बड़ा आसान होती है। या तो आपको ड्रॉप्स होती हैं, कुछ दवाई होती है जिसको पानी के साथ आपको लेनी होती है, या फिर जो छोटी छोटी मीठी मीठी गोलियां होती हैं आपको वो लेनी होती हैं, जो डायरेक्ट आपके मुंह में ही घुल जाती हैं और आपके ब्लड के साथ मिलके काम करना शुरू कर देती हैं। ये दो ऐसे फ़ायदे हैं जिसकी वजह से आपको जो इनके रिजल्ट हैं वो बहुत ही अच्छे और बहुत ही जल्दी देखने को मिलते हैं, बशर्ते आप अगर थोड़ा सा पेशेंस रख के लाइफ में डिसिप्लिन लाके दवाइयों को रेगुलर लेते हैं तो इम्प्रूवमेंट फॉर श्योर आपको देखने को मिलता है। एक बात यहाँ पर समझना ज़रूरी है, बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि मैंने आज दवाई ली तो कल मेरे को इसमें रिलीफ मिल जाएगा। तो एक चीज़ हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि जो allopathic मेडिसिन होती हैं वो स्ट्रॉन्ग ड्रग्स होते हैं, वो आपकी जो समस्या है उसको सिर्फ दबाती हैं, इसलिए हमें उसका जो रिजल्ट है वो इंस्टेंट मिलता है। लेकिन allopathic मेडिसिन्स हमारी समस्या की जड़ पर काम नहीं करती हैं, ये हम सब अच्छे तरीके से जानते हैं। और वहीं दूसरी तरफ होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी समस्या की जड़ पर काम करते हुए उसे पूरी तरह ठीक करती है। तो अगर आप भी वैरीकोसील की समस्या से जूझ रहे हैं या आपका कोई दोस्त, आपका जान पहचान वाला वैरीकोसील जैसी किसी समस्या से जूझ रहा है तो सर्जरी की कोई ज़रूरत नहीं है। आप नीचे दिए गए नंबर पर एक बार कॉल करें, फ्री ऑफ कॉस्ट आप भारत होम्योपैथी के डॉक्टर्स की टीम से एडवाइस ले सकते हैं, कंसल्ट कर सकते हैं, अपनी समस्या उनके साथ साझा कर सकते हैं। तो I hope इस वीडियो में आपको ये जानकर काफ़ी अच्छा लगा होगा कि किस तरीके से हरिचंद सिंह ने अपनी वैरीकोसील की थर्ड ग्रेड की समस्या पर काबू पाया, साथ ही साथ पेन में भी पूरी तरीके से आराम पाया, वो भी स्टार्टिंग के कुछ ही हफ्तों में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।